तो कि अलो फ्रेंड्स विल्कम बैक टो मैं चैनल मैं हूँ आपकी वर्शा फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपी टिजिटी एंड पीजिटी कॉमर्ट्स की क्लासिस के बारे में वीडियो स्टाट करने से पहले प्लीज में चाहं को सब्सक्राइब कर अब आपने हमारा ग्रेबवाइन कॉमिने केशन होता है आपने सुनाओगाऑगई रिवाइन कम्मografia 9 itsnell eight तो आपस में बात करते हैं काम से फ्री होता है गॉसिपले हैं किसी तरहें कारते में रूमर होता है वाउसा य hen's तरह की पारति हुरतु कि पोजिए समय करने कि वह थे लहां हों थे माड़ा ख़ितला कि आए कनल को बात करें आंदर को आप कि प्रिशक रहे की इसकृत बात लिक्टर नहीं होता है इस तरह की कम्मिनिकेशन में यहाँ पर एक में फिक की क्या घाया गोसिप करते हैं तो कोई वेस नहीं होता हम अपने कोई भी राधा की जिसके साथ हमारे अच्छे पर विह रिलेशन हैं जिसके साथ हम उन है वहाँ पर इस तरह के पर जो अम कोडिनेशन के साथ काम करते हैं तो वहां भी अगर हम बात करें तो ग्रिवाइन कम्यूनिकेशन हो सकता है ठीके तो यह कंपनी टु कंपनी वेरी करती है तो हम नहीं कह सकते हैं कि यहां पर यह इसके अंदर कोई हायर की होनी चाहिए यह एक तरह ऐसे एक इन्फॉर्मल अब जौब डिजाइन अपरोच इस अब जो जोब डिजाइन है वो किस तरह की शाप प्रोच है जौब अनरच मेंट की जौब टिश्मैंट की जौब टिज़च्मन अन्दर की बात की जा रिए तो यहां पर सारी फैक्टर्स लेके चलते हैं जौब के अंदर क्या कैसे काम करना है किसको काम करना생 så easycop reactions pointis work. यहा पर शका नेचर सेम रहता है वसको क्या है कि दूर्सी जॉब में उसको रोटेट कर दिया जाता है तो यहाँ पर जॉब डिजाइन तीनों ही जगे अप्लाई होगी इसलिए option 4 यहाँ पर हमारा right answer हो जाएगा next आते हैं which is the element of bureaucracy अब ब्यूरो केसी का क्या element है आपको यह बताना है देखियो first option है rules and regulations hierarchy of authority departmentalization या फिर all of देखियो केसी का मतलब होता है आप कोई भी काम यहाँ पर नौकर शाही या पर ताना शाही इस तरह की चीज़ां लेके चल रहा है तो देखियो ब्यूरो केसी के अंदर rules and regulations भी होते हैं कि इसको यह काम करना है तो करना है यह rule बना दिया है इस तरह के regulations आरी में क्यों होते है hierarchy authority होती है इसकि top हो गया मिडिल हो गया लोर मैनेजमेंट हो गया तो यहाँ पर क्या होता है यहाँ पर भी सबकी duties Assain होते हैं उनकोいつ काम करना है departmentalization में भी क्या होता है लग-े देपार्यमेंट बना दिया जाते है जैसे finance department production department sales department बताते हैं नेक्सक्षे को शन पहाँ ए फिसको नहीं बताऊंगे यह आपको मुझे बताना है ठीक है एक कोशन को आप अपना वर्क के लिए रखिये आपको इसका आंसर बताना है नेक्स्ट है अब यह तो आपने बहुत बार पढ़ा होगा two-factor theory को तो यहाँ पर आपको यह बताना है two-factor theory जो है motivation की किस ने दी है friends अगर आप अपने एंटेंस exam के लिए जा रहे हैं तो motivation की theories को जरूर कर लिजेगा खासका यह two-factor theory और साथ में आप कौन सी करेंगे तो यहाँ पर हर्ट्सवग ने टू-factor theory दी है option 3 यहाँ पर हमारा राइट आंसर है next again theory आ गई which theory introduced by B.F.Skinner अब जो B.F.Skinner जो है उन्होंने कौन सी theory दी है operate conditioning theory, stimulus response theory, theory of conditioning या फिरी of associates तो B.F.Skinner की बात करें तो इन्होंने दिया operate conditioning theory यानि संचालक, इस्तिति, सिध्धान्त तो यह आप पस as it is इसको याद कर लीजिए इसमें कोई समझने बाली बात नहीं है ठीक है और अगर आप चाते हैं theory discussion हो तो हम theory को भी discuss कर लेंगे अपनी next video में नेक्स्ट है human resource management function does not involve अब जो human resource management का जो function है उसमें कौन सा इसमें से functions include नहीं किया जाता है recruitment, selection, cost control या field training तो देखें यहाँ पर बात किया रहे है human resource management की human resource का मतलब क्या है एक यहाँ पर personnel की बात की जा रहे है तो देखें human resource management के अंदर हम recruitment भी बात करते हैं selection की बात करते हैं उनकी training की बात करते हैं लेकिन cost control की बात नहीं करते है cost control की बात हम कहां करेंगे cost accounting में ठीक है तो यहाँ पर जो इसके अंदर include नहीं हो रहा है function वो है हमारा cost control तो option 3 यहाँ पर हमारा right answer है next question है staffing includes अब staffing के अंदर क्या क्या चीजों को include किया जाता है यह हमें बताना है workload estimation placement induction या फिर all of these तो देखें स्टाफिंग के अंदर हम placement को भी देखते हैं induction को भी देखते हैं तो यहाँ पर देखे वर्कलोड estimation भी आएगा क्योंकि वर्कलोड estimation में क्या होता है जहां staffing करते हैं किसी परसन को अपॉइंट करते हैं यह सारी appointment placement यह सारी चीज़े स्टाफिंग के अंदर आते हैं ठीक है जो हम उसको अपॉइंट करेंगे तो हम workload भी देखेंगे कि estimate लगा पर option 1, 2 & 3 तीनों correct है तो all of the यहाँ पर हमारा right answer हो जाएगा ठीक है तो option 4 हमारा यहाँ पर right answer है next question पर आते हैं competition act enacted in the year अब जो competition act है आपने पढ़ा होगा competition act के बारे में तो आपको यह बताना है यह कब आया था June 2002, December 2002, January 1999 या फिर none of these again competition friends में आपको अपने practice set में कम सकम चार से पाच वार पहले भी बता चुकी हो इस concern में आपको बिलकुल नहीं बताऊंगी यह भी आपको homework में बताना है इससे पता चलेगा कि आपने मेरे previous video देखी है या नहीं या फिर आपने अपना पहले से याद किया है या नहीं तो यह आपको मुझे बताना है मैं नहीं बताऊंगी competition act के बारे में और मैंने इस पर theory class भी करी हुई है तो आपने अगर competition act को पढ़ना है तो आप competition act की जो theory class है उसको भी आप देख सकते हैं नेक्स्ट है physical environment includes यानि कि जो physical environment होते हैं उसमें क्या-क्या चीज़ें include की जाती है जैसे कि natural resources climate water all of these तो देखिए physical environment में यह सारी ही चीज़ें हमारी cover हो जाएंगे natural resources भी हमारे physical environment का पार्ट है climate भी है water भी है इसलिए यहां पर option 4 हमारा again right answer हो जाएगा ठीक है और friends यहां पर अगर आप इसके साथ ही साथ कुछ और theory की भी मैं आपको साथ ही साथ बता देती हूं यहीं पर देखिए theory x and y एक्जाम में बहुत पूछी जाते हैं किस ने दी थी तो theory x and y दी थी Mac Gregor ने याद कर लिजे यह Mac Gregor ने दी थी और तेखिए theory x के अंदर जो person होते हैं वो passive होता है यानि कि इनको किसी के motivation के जरूत होती है जब तक इन जो theory x वाले जो person होते हैं यानि इस नेचर के person जो होते हैं वो लोग चाहते है कि कोई person हमें पीछे से मतलग एक तरह से क्या होता है हमें पुश्च करें तब हम किसी काम को करें कोई हम से कहेगा कि आप यह काम करो तब यह करते हैं जबकि five वाले जबकि nature y के यह तक कि एकज़ा जूते हैं हैं JU एकस फैर्शाय है दॉन मुष्ई को तैने ख्यास चैनल है, आप mouth सब्सक्राद कें उलिग थिवाना University खोड़त लिधा में ट्फीरों लिद्र मेंकर पूची टाते हैं हैं कि तैना सzरो होगाना ते हिए फैर्टां को दो और जैसे कि father of scientific management यह भी मैं आपको बहुत बार करा चुकी हूँ तो यह किस ने दिया था यह यह थी फादर ऑफ scientific management के नाम से जाना जाता है फेटरिक डबलू टेलर को ठीक है और इसके साथ ही साथ अगर हम कुछ और की बात करें जैसे कि इसके साथ ही साथ जैसे कि जो हमारी होत्रों थे वह किस ने दी थी तो में ने दी थी तो कुछ important थे जो कि आपके एक्जाम में बहुत पूछी जाती है तो आप उनको देख लीजेगा क्योंकि मैं पहले भी इसको discuss कर चुकी हूँ class में तो अगर आपने नहीं देखा है तो previous class भी जाके देख लीजेगा इसके साथ ही साथ the function of executive के author कौन है तो वह है चेस्टर वर्नार्ड तो इस तरह से आपके एक्जाम में तो आप के मेलेजन काको ख्यून संधेशन का जwelए से से सानधू पशन पर इस नियुक्ष् assume और बहुत पltर नहीं दीदीड है तो आप अब्लीजेगा के मंहिए और क्याती हुए आप नहीं से उत्यूजिद के ये Ellieे पालीजेगा जर्off okay को मुझे कोस्टा कि अगर आपको लगता है है कि यह रह गया है या फिर आपको पर कहा रीजन चाहते हैं तो अब मुझे बताइज हुआँ नोट सके और पर दोचान गाल पेका और किसे और जो मुझे जराएज लिए। सब्जेक्ट से आपके लिए mcqs लेकर आउंगी ठीक है तो आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीज़ेगा आपने फ्रेंड्स की जरूर शेयर कीज़ेगा जिसे की उनकी वी प्रप्रेशन हो जाए तो